चीकू की खेती एक बार लगाओ, पैंतीस साल तक कमाओ, स्मार्ट खेती की संग। दोस्तों आप देख रहे हैं चीकू की खेती। उसके पहले स्मार्ट खेती चैनल किसानों का चैनल है, लाइक शेयर सब्सक्राइब बनता है अगर आप किसान हो तो घंटी का बटन अवश्य दबा दें। आइए मैं आपको लाइव दिखाऊंगा अपने खेत पड़ोस से कि खेत में चीकू की खेती वास्तविक रूप से कैसे की जाती है। तो आप देख रहे हैं वीडियो में चीकू। चीकू की खेती के लिए जलवायु, गर्म जलवायु में लगभग सभी तरह की भूमि में की जाने वाली चीकू की खेती के लिए अच्छे जल निकास वाली उपजाऊ बलुई दोमट मिट्टी अच्छी मानी जाती है। यह भाई काली मिट्टी है जहाँ पर चीकू उगाया गया है। पौधे लगाने का समय है जुलाई से सितंबर। यह पौधे मुझे भी पता नहीं कब लगाए, लेकिन बहुत पुराने ये है, लगभग बारह से तेरह साल हो गए दोस्तों इन पेड़ पौधों को। चीकू की किस्में में चीकू की उन्नत किस्में निम्न है: काली पत्ती, क्रिकेट बॉल, बारहमासी। ये दोस्तों उसमें से ये नई वेराइटी है। चीकू तीन तरह के होते हैं, जिनमें लंबा गोल, साधारण लंबा गोल और गोल। आप जो वीडियो में देख रहे हैं यह गोल है, ओनली गोल। सिंचाई अन्य मौसम की तुलना में गर्मी में चीकू की खेती का विशेष ध्यान रखते हुए सिंचाई करते रहना चाहिए। तो सिंचाई की फ़िलहाल में अगर पौधे जो इस तरह आप देख रहे हैं बारह तेरह साल के, तो इतनी सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है क्योंकि फूल गिर जाते हैं। चीकू का पौधा सबसे अधिक चीकू के बीज द्वारा ही लगाया जाता है। हालांकि कुछ व्यवसायिक स्तर पर इसे ग्राफ्टिंग और ऐसी ही अन्य तरीकों से लगाया जाता है। जुलाई से लेकर सितंबर तक चीकू के पौधे लगाए जा सकते हैं। चीकू के एक पेड़ को करीब पाँच आठ साल लगते पूरी तरह फल देने के लायक बनने में लग जाता है। आप लेटेस्ट हाइब्रिड बीज पौधा आ गया है दोस्तों, टेंशन ना ले, पाँच साल में आपका चीकू बनकर तैयार हो जाएगा, लेकिन फल पूरी तरीके से बनने में समय लग सकता है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं चीकू के बारे में, और चीकू को मैं खेत से लाइव बना रहा हूँ आपको वीडियो। खाद एवं उर्वरक, चीकू के समय समय पर दिए जाने वाले खाद और उर्वरक की बात करते हैं। नाइट्रोजन, सुपर फास्फेट और पोटास। यूरिया है सुपर और पोटास के बजाय अपने खेत में केचुए से बनी हुई खाद दो दोस्तों, जिससे चीकू की खेती में अच्छे परिणाम पाए जाए। आप मिट्टी को बिगाड़े नहीं ज़्यादा रासायनिक खाद डाल डालकर। केचुए अगर कुछ मिल जाए मोल ले ले, खरीद ले, गोबर मिट्टी में छोड़ दे, आपकी खाद दो महीनों में भयंकर तरीके से बन जाएगी और खेत में डालते ही मज़ा आ जाएगा दोस्तों। खेत में नमी भी बनी रहेगी।
चीकू में लगने वाले रोग और उपचार बताता हूँ। चीकू में लगने वाला एक प्रमुख रोग है जिसमें पौधों की पत्तियाँ पर छोटे छोटे भूरे रंग के धब्बे बन जाते हैं। इसमें आप देख रहे हैं इसमें कोई बीमारी नहीं है। उसके नियंत्रण के लिए मैंकोजेब दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से हर पंद्रह दिन में छिड़काव करते रहना चाहिए। अगर पंद्रह दिन में ना करें तो एक महीने में करें, क्योंकि हम एक महीने में करते हैं, जिससे पौधा फ्रेश। आप देखिए माल, देखिए माल चीकू कितना लगा हुआ है, लबा लब लबा लब, चीकू ही चीकू साला, चीकू ही चीकू। तो चीकू आप लगाएं। एक रिपोर्ट के अनुसार एक हेक्टेयर में चीकू की अच्छी तरह बागवानी और खेती करके पाँच महीने में पाँच लाख भी ज़्यादा कमाया जा सकता है। मैं दोस्तों, मेरा पड़ोसी है ये चीकू के खेत वाला, मैं आपको बताऊं ये लगभग एक सीजन में दो लाख कमाता है पाँच बीघा से, यानी दो लाख पाँच बीघा से दोस्तों, तीन एक, एक हेक्टेयर ज़मीन से <clears throat> कमाता है। सीधा गणित बताओ, देखो एक किलो इंटू बीस रुपये है, थोक में हज़ार रुपये बनेगा। यहाँ पर दो सौ पौधे दो लाख रुपये कमा ले उसने, और क्या चाहिए। अंतर फसलें भी लगाएं आप। सिंचाई की उपलब्धता जलवायु के आधार पर अनानास, कोकोआ, टमाटर, बैंगन, फूलगोभी, मटर, कद्दू, केला, पपीता और अंतर फसली के तौर पर उगाया जा सकता है। इसके अलावा गेहूं है, चना है, कपास है, आप कुछ भी लगाएं। यहाँ आपको खेत में मैं दिखाऊंगा चारा जो कि सूखा हुआ है, जिसमें गेहूँ बोया था और उसके बाद ही गेहूँ कट गए, और मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ आपके लिए। गेहूँ का चारा आपको मैं जस्ट दिखाने वाला हूँ। आप अभी पौधा देखिए, पौधे पे किस तरीके से लटालूम चीकू लगे हुए हैं। मन भयंकर <clears throat> सोचने लगता है कि अरे बाप रे, इतना चीकू एक पौधे पर, तो दो सौ पौधे पर कितना। देखिए ये आपको सूखा चारा दिखाई दे रहा है, यहाँ पर गेहूं बोया हुआ था दोस्तों। गेहूं की कटाई भी हो गई, चीकू का चीकू मिल गया, दाम का दाम, गुठलियों के दाम, आम के आम, गुठलियों के दाम। <laughs> दोस्तों चीकू की खेती अवश्य करें, ये सबसे बढ़िया। केला, पपीता, इनमें नुकसान होने का डर होता है। इसे आप मजदूर से खुद तुड़वाएं या आप इकट्ठा किसी को दे दें और उसके बाद आप खेती करें। मेरी उम्मीद रखता हूँ स्मार्ट खेती के ज़रिए चीकू की खेती आप करेंगे। स्मार्ट खेती, आहा।